हाई फ्रेंड्स वेलकम करती हूँ आप सभी का आपके अपने यूट्यव चैनल पर आज की ये वीडियो आप सभी के लिए काफी ज्यादा इंपोर्टेंट होने जा रही है क्योंकि काफी सारे केंडियर्स के कमेंट सारे की FCA की नई रिकूर्टमेंट आई है उसके बारे में चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं सब्सक्राइब कर लीजिए साथ में बैल आइकन को जरूर प्रेस करना इससे आपको फ्री में नोटिफकेशन आते रहेंगे जब भी मैं कोई नहीं जानकर या आपकी लेकर आउंगी और बताना चाहती हो आल्ड़ेटी दस से बार नहीं नोटिफकेशन आउट किये जा चुकी है जिसमें आपकी सेंटर की वेकैंसिस अलग आई है और स्टेट की वेकैंसिस अलग आई है ठीक है और उसके लिए हमारी ओफिशल वेबसाइट www.clory.com पर विजिट करके आप सारी इंफोर्मेशन ले सकते हैं वहां पर आपको प्रॉपरली गाइड भी किया गया है किस पोस्ट के लिए किस तरह से और कब से आप अप्लाई कर सकते हैं फिलहाल हम बात करेंगे रिक्रूट्मेंट की जो आप बोल रहे है कि FCAE यानि कि Food Corporation of India की तरव से 576 वेकैंसिस कोई टोटल आई है जिसमें आपको बताया जा रहा ह कि J.E. की वेकैंसिस आई है क्लर्क की वेकैंसिस आई है उसी के बारे में हम भी बात कर रहे है कि ये वेकैंसिस आई है ये नहीं आई है मैं आपको सबसे पहले यही बताती हो कि जब आप ऑफिशल साइट पे जाएंगे यानिकि Food Corporation of India की ऑफिशल साइट पे आप जाएंगे वहाँ पे आपको दो नोटिफकेशन दिखाई देंगे कैटेगरी वन का और टू का थर्ड का वहाँ पे कोई भी नोटिफकेशन नहीं है जो नोटिफकेशन वाइरल हो रहा है दस बार दिन हो गए है को जो नोटिफकेशन वाइरल हो रहा है वो FCA ने नहीं जारी किया है पता नहीं वो किसने ही रिलीस किया है, अपने आप ही बना रखा है, फेक ही नोटिफिकेशन है, कैंडिट्स को पागल बनाने के लिए किया जा रहा है, मुरख बनाने के लिए टाइम वेस्ट करने के लिए किया जा रहा है, पता नहीं लोग ऐसा करते कि वह यह भी समझ नहीं सब्सक्राइब करना वीडियो को ज्याद से ज्याद लाइक करना थैंक्स फॉर वॉचिंग